हनुमान जी को रामायन के अंत में श्राप क्यों दिया गया है? इसकी क्या स्टोरी? रभू भगवार्न राम के रहते हुए जो कुछ भी उनके जीवन में उने मिल रहा है वो उनका प्रशाद है पुरी हनुमान की राम भक्ती की पराकाश था पुरी रामायन में बताई गई है भले ही वो नातपाश को काटने से लेके संजीवनी लाने तक हो लाए सजीवन लखन जी आए त्री रगवीर हर्शियों लाए परम अराध्य हनुमान जी निस्संदे है राम जी के अनन्य भक्त थे पुर्जा जितना चागेगी उतना भीतर का आनन्द पैदा होगा दीवाली एक आग्ध्यात्मिक महोच्चो बन सकती है राम प्रतीक है कुछ जीवन के मूल्यों के राम पूरी तरह आस्व सत्थे है रोए रोए से पूरे प्राणों से किसी ताओ पूरुन पवित्र है असली निवाली तो तब है जब भीतर भी बैंड वाजे बज रहे होगा अग्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् नेगेटिव केरेक्टर्स का हमारी लाइफ में क्या ओचित है, क्या इंपोर्टन्स है वास्तों में धिरत जी कैकेही का चरित्र रामायन का बहुत अद्भूत चरित्र है बहुत जटिल भी है अगर गौर से देखें तो आप पाएंगे कि कैकेही हमेशा आपने कारे से ब्यवहार से दसरत का दिल जीत ली थी दसरत जी उसे बहुत प्यार भी करते थी निसंदेव उसमें अद्भूत गुण थे अन्यथा दसरत का इतना अधिक प्रेम प्राप्त करपाना संभो नहीं होता इसके अलावा वो पीर योद्धा भी थी जैसा कि उसे रिशी से वरदान प्राप्त हुआ था उसके एक हाथ में वज्र जैशी शक्ती थी और एक आउसर पर जब राजा दसरत के साथ युद्ध में गई थी उसमें दसरत के रथ का पहिया तूट जाने पर उसने अपनी उगली उस पहिये में लगा दी थी जिसके कारण दसरत की जान बची थी और युद्ध में सफलता प्राप्त हो सकी थी और उस आउसर पर जो इतना महत्यप्रोड योगदान कैकेई ने दिया था उसके कारण ही उन्होंने दो वर्दान देने का वशन दिया था और उसी वर्दान के परिणाम शुरूप राम का बनवास और भरत को राज्यावेशेक किये जाने की मंग की गई थी अब प्रशन उठता है कि कैकेई का ऐसा चरित्र वास्तों में था या किसी विशेस परिस्तिती के करण हुआ निस संदे रामायन एक अद्भूत महाकाब्य है जिसके माध्यम से उस समय के समाज को उस समय की जन्दा को एक सारगर्भिच संदेश देने की चेस्टा की गई और यह एक इस्वरी लीला का महाकाब्य है जिसमें इस्वरी लीला के करत्य के और इस महाकाब्य के संदेश को जन्दा के हरदे तक पहुशाने के लिए कुछ अभीस्त पात्रों का चैन करना पड़ा जिसकी भूमिका के रूप में केकेई के इस चरित्र को लाना अपरिहाने हो गया इसलिए इस पर किसी भी प्रकार से जजमेंटल होना या उसके चरित्र पर निर्णड़े आरूपित करना तरक संगत नहीं प्रतीत होता है फिर भी भूमिका उसकी नकारात्मक थी भूमिका उसकी सामाजिक मुल्यों और मन्यताओं के विप्रित थी और उसको उजागर करने के रूप में ऐसे पात्र के रूप में इस भूमिका को उसे निबाना पड़ा और वास्तो में कहे कही का सारा दोस कहे कही का सारा निर्णे मन्थरा के माध्यम से प्रभावित हुआ जो उसकी दासी थी जैसा महा काबे में उलेख है सनी के दुष्प्रभावों के कारण मन्थरा ने एक ऐसी चाल चली एक ऐसी गलत भूमिका नहीं भाई एक ऐसी सलाहकार की इस्तिती में हुई कि मा के भीतर के ममत को मा के भीतर की ममता को मा के भीतर के पुत्र के परति प्रेम को इस तरह उसने प्रक्षेपित किया और इस तरह से कैके को समझाया उसकी नकारात्मक भूमिका के कारण करण कायकेई को वेबस होकर के इस तरह के वर्दान मांगने को वेबस होना पड़ा। जैसा कि गौर से देखने पर पता चलता है कैकेई राम को भी बहुत प्रेम करती थी और उस प्रेम का ही प्रेडाम था कि वरदान मांगने के बाद भी जब भरत ने सोयंग का राज्याविसे करने से इंकार कर दिया और ये भी संकल पलिया कि पूरे जीवन में वो कैकेई को मा के रूप में संबोधित नहीं करेगा तो वास्तों में भरत का ये निर्णे निश्यत रूप से सिद्ध करता है कि कैकेई ने जिस पुत्र को जन्म दिया था कैकेई के खून में कैकेई के प्राणों में कैकेई के वर्तियों में जरूर ऐसे साथ में गुण बृत किया रही होगी जिसके परड़ाम शुरूब ही भरत ऐसे मात्वण नड़ा ले सका बहुत ही सुन्दर अंसर दिया गुरुजी अपने इतना वड़ा गलत करम करने के बाद कैकई के श्री राम आयोद्य आपस आने के बाद चरण चूते हैं और उनसे आशिरवात लेते हैं तो वो किसी भी तरह का द्वेश अपने मन में नहीं रखते इवन उनका नुकसान कैकई ने किया एक नेगेटिव करेक्टर का पातरों ने निभाया सब भी वो पूरा द्वेश से मुक्त होके और उनके मा की तरह पैर चूत तो इसका अर्थ क्या है क्या नेगेटिव करेक्टर जो हमारी लाइफ में आते हैं जो हमारे जीवन में आते हैं और कभी कोई नेगेटिव करेक्टर कभी हमारे से नुकसान कर जाता है कभी क्रोध करके हमारे को पिछलित कर जाता है क्या उस नेगेटिव करेक्टर की कुछ भूमिका होती है हमारे जीवन में कुछ लेसन देने के लिए वो आता है और उसके प्रति हमें कैसा रवईया रखना चाहिए आस्तों में भगवान राम का यह कृत्य सत्य को दर्साता है कि जीवन में तमाम परिष्थितियों होती है और कभी कभी व्यक्ति उन परिष्थितियों के प्रभाव में किसी लोभ के प्रभाव में किसी अन्य आकरशन के प्रभाव में किसी अन्य उपलब्धी के आकांग्शा से कुछ निर्ड़े लेते हैं और उसके परड़ाम सुरूब बहुत सारी तुर्टियां बहुत सारी गलतियां ऐसी कर जाते हैं जिन से जीवन की मर्यादाओं का उलंगन होता है लेकिन समझदार व्यक्ति ये चांदा है कि वास्तों में यह व्यक्ति इन विशेश प्रलोभनों या इन विशेश परिस्तियों या इस विशेश सरी अंद्र के परेड़ाम जुरूब ऐसा दर ले रहा है वा उन परिस्तियों पर भी गौर करता है और जब उन परिस्तियों पर गौर करता है तो उस व्यक्ति के मोल सुभाव की और भी उसका ध्यान जाता है जिसके द्वारा गलती की गई है और तब उस व्यक्ति के प्रति भी उसके प्रणों में करुना का भाव होता है प्रेम का भाव होता है और जैसे उससे वो गलती हो गई और उस गलती का प्रस्षाताब भी उसे हो रहा है ऐसी परिस्तिती में राम जैसा व्यक्ति यही अपेक्षा करता है कि भाई भरत भी अपनी मा को चमा करते और इसलिए उन्होंने भरत से कहा भी कि ध्यान रखना मा के भीतर पुत्र के परती मम्ता और गहन प्रेम होता है वाह इतना प्रेम करती है बड़ी से बड़ी गलती हो जाए तो भी उसके परती पुत्र के प्रणों में चमा का भाव होना चाहिए क्योंकि भगवान राम ने कहा कि मा जो कुछ भी करती है अपने लिए नहीं करती है पुत्र के लिए ही पुत्र के परति प्रेम के कारण करती है उन्होंने भरत से कहा तुम्हारे परति परम गहन प्रेम के कारण और दूसरों के समझाने के कारण गलत सलाह के परिडाम सरू बसी भूत होकर माने अशादन रहे लिया उसलिए मा को तुम्हें छमा कर देना चाहिए और यही भाव यही संदेश हम सब के प्राणों में भी होना चाहिए कि हमारे एर्द गिर्द हमारे आस पास जो हमारे प्रियजन रहते हैं उनसे तमाम तरह की तुर्टियां गलतियां किनी विशेश कारणों से किनी विशेश परिस्तियों में किनी विशेश प्रलोबनों में हो सकती है हमें उसे लाइफ लांग दुस्मनी का विशे न बना कर उसमें छमा पूर्ण होने का भाव पैदा करना चाहिए और छमा कर देना बहुत बड़ी शक्ती है जिससे बहुत सारी नकारात्मक्ताएं समाप्त होती हैं व्यक्ति स्वेंग उन नकारात्मक्ताओं से मुक्त हो जाता है और सामने वारा दूसरा व्यक्ति भी तमाम सारी नकारात्मक्ताओं और तमाम सारी पिड़ाओं से मुक्त होन की आवस्था में पहुंच जाता है माता सीता जो लक्ष्मी का आवतार है जो पती व्रता है जो सात्विक्ता की परिकाष्था है उन्हेवे स्वर्ण हिरन लुभा ले गया तो ऐसे स्वर्ण हिरन क्या हमारी जिंदगी में भी आते हैं क्या ये स्वर्ण हिरन असली है या हमें भ्रह्म हो जाता है जैसे माता सीता को हुगा निश संदेह स्वरण म्रग तो मात्र एक भ्रह्म की अवस्ता की विराड घटना है इसलिए महार सिबालमीग ने रामयन में कहा है असम्भवम हेम म्रगस जन्म तथा पिरामो लुलुभे म्रगाय सोने के मरग का जन्म होना सोने के मरग का पैदा होना असम्भव है इसके बावजूद भी राम जैसे व्यक्ति उसकी और लालाईत हो जाते हैं प्रलोवित हो जाते हैं आकर्षित हो जाते हैं जीवन में ऐसा बहुत बार होता है कभी-कभी कुछ चीजे इतना आकर्शक होती हैं कि उनका आकरशन व्यक्ति के विवेक को पीछे कर देता है और विवेक सुन्य अवस्था में व्यक्ति उस आकरशन के पीछे दोड़ पड़ता है यही उस स्वर्ण मर्ग के साथ गटना गटी सोने के हिरन को देखकर सीथा आत्यधिक आकरसित हो गई यहां तक कि लक्षमन ने उन्हें याद भी दिलाने की कोशिश की कि शायद यह माया भी इरन हो लेकिन उस समय वह उस दिशा में भी नहीं सोच सकी और भगवान राम जैसा व्यक्ति भी भीतर तो सोची रहा था कि सोने का अम्रग नहीं हो सकता है और तमाम कथाकार और व्याख्या करने वाले लोग कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है कि भगवान राम जैसा व्यक्ति सोने के हिरन के पीछे दोड़ पड़ा निस संदे एक बड़ा महत्त पूरुण बिंदु इस संबंध में कहना चाहूंगा भगवान राम से सीता जी ने विवाह के उपरांत इतने सारे 12-13 बरसों में कभी एक छोटी सी भी बात की मांग नहीं की वो इतना ज्यादा संतुस्ट परित्रिप्त रही अपने पती से कि कभी किसी चीज की आकांग्शा नहीं व्यक्त की कभी किसी चीज की मांग नहीं व्यक्त की और जब पहली बार सीता ने सुर्ण मर्ग की आकांशा व्यक्त की तो ना चाहते हुए भी हर कीमत पर उसे सीता माता को लब धकराने के लिए रामजी दोड़ पड़े संबह होता है सीता के प्रति उनके प्राणों में जो गहन प्रेम का भाव था वही सोने के मर्ग के पीछे दोड़ने के लिए उन्हें भीवस कर दिया नहीं चाहते थे कि एक मात्र चाह, एक मात्र अकांख्षा जो सीता जी ने रखे है इतने बरसों में उनके सामने वह अपूर्ण रह जाए इसलिए वो भी प्रेम के गहन भाव के करण विवेक खो बैठे और सुर्ण के हिरन के पीछे तोड़ पड़े लेकिन जैसा मैंने कहा था कि इश्वरिय लीला को जन्मानस तक पहुँचाने और जन्मानस के जीवन को रूपांदरित करने के लिए कठानक का एक मात्र पूर्ण आयाम है जिसे परस्तुत करना ही था रही बात आज की जीवन में आज की जीवन में भी लोग तरह तरह से इस तरह की समस्या का सिकार होते हैं आपके सामने बहुत सारे आकरसक इंवेस्टमेंट प्लांस लेकर के लोग आते हैं और दिनों दिन में करोड़ पती अरब पती बना देने की योजना ही लेकर आते हैं वो इतनी आकरसक लगती है इतनी लभावनी लगती है कि व्यक्ति बेवेक हो बैठता है और उन्में उलज जाता है और अंदता पता चलता है कि उसे चीट कर लिया गया इसी तरह बहुत सारे लोग आते हैं साट कट्स को ले करके आजकल मेडिटेशन के भी साट कट्स हैं इनलाइटनमेंट तक के साट कट्स हैं लोग परोज रहे हैं वो देखते देखते आपको लाइफ ट्रांसफार्मेशन करा देंगे आपकी जिन्दिगी में परम आनंद की रजधार पैदा कर देंगे और यहां तक बाते करते हैं कि आपको राम का कृष्ण का जीसस का बोध करा देंगे उस अवस्था में पहुँचा देंगे लेकिन जब भी आपको इस तरह के बहुत ही अतिशाय आकरसक प्रलोभन मिले तो वहां जरूर ठार जाना एक बर पुनर विचार करना उस चीज को गोर से देखना तब तुम पाओगे कि निश्यत रूप से ये चीजें मातर धोखा है वैसे ही दोखा है जैसे स्वर्ण का हिरन दोखा सिद्ध होता है वैसे ही ये सारी चीजें सारे साटकर्ट और एक्स्ट्रा आर्डिनरी एलॉर्मिंट्स अंतता जूटे और धोखे होते है प्रुदे धोखा मिलने के बाद उसकी बहुत बड़ी कीमत किसी भी व्यक्ति को चुकानी पड़ती है मातर सीता को इसकी कीमत चुकानी पड़ी दो तरह से एक श्री राम से वियोग का दुख चो ने सहना पड़ा लंका में अकेले रहके दूसरा अंत में रामायंड के जब उन्हें अगनी परिक्षा देनी पड़ी अगनी परिक्षा का जो इशू है वो बहुती डिबेटेवल है उस पे आस तक बहस हो रही है इवन अलग-अलग रामायंड के वर्जिन में जो वालमी की नीजर जी ने पहले लिखी और बाद में और वर्जिन्स आए उनमें अलग-अलग विवरन है कि ये जो प्रष्ट है ये कैसे घटित हुआ किसी-किसी में ये दिया गया है कि श्री राम ने रिक्वेस्ट किया श्री राम ने बोला अगनी परिक्षा देने के लिए किसी किसी में यह विवरन भी है कि मातवा सीता ने खुद आगया के इसका चौइस किया कि मैं अपनी जिद्ध करना चाती हूँ चुद्धी या प्यॉरिटी तो क्या श्री राम का मातवा सीता से अग्नी परिख्षर लेने का या प्रश्ट, क्या यह है श्री राम की कोशिश, तही थी, गलत थी, या फिर इसका क्या अभी प्राए है? जहां तक मैं इस प्रसंग को समझ सका हूँ धिरजी राम और सीता का प्रेम इस अस्तित में गहंतं प्रेम की एक घटना है और वो प्रेम इतना गहन था कि राम के प्राणों में सीता के प्रती कोई संदे संबहोर हो जगता था और ना ही सीता के प्राणों में राम के प्रति कोई संदे संभव हो जगता था इसलिए राम के भीतर सीता की परिक्षा लेने का कोई भाव उठा ये बात बिलकुल ना समझी की है ऐसा असंभव है और ना ही सीता के प्राणों में कोई भाव कभी उठा कि वो राम के बारे में अगनी परिक्षाल ले हाँ ये कता जरूर अर्थपूर्ण है कि किसी धोबी ने ये कहा कि इतना दो बरस तक रामण के साथ रहने के बावजूद भी राम ने सीता को सुविकार कर लिया और ये उनकी मर्यादा के बिपरीत बात कही गई इसलिए मर्यादा की रख्षा के लिए और लोक मानस में कोई गलत संदेश ना जाए कि मैं जीवन के मूल्यों के परती जागरूक नहीं हूँ जीवन के मूल्यों के परती होशपूर्ण नहीं हूँ या जीवन के मूल्यों का तेरसकार कर रहा हूँ यह संदेश देने के लिए कि सीता वास्तों में साधारन इस्तरी नहीं आसाधारन इस्तरी और यह संदेश देने के लिए कि सीता के प्रति मेरे प्राणों में जो प्रेम हो इतना आसाधारन है कि सीता गलत होई नहीं सकती ये संदेश देने के लिए कि जो सीता परम पवित्र हैं ये उनके बारे में कोई संदेश क्यों करे और लोक मानस में उनके असाधारन व्यक्तित्तो का संदेश जाए इसलिए उन्होंने इस आउसर का उपयोग बड़ी बुद्धिमत्ता से किया मैं आपसे को हूँ जैसे अगर हजार लोग बैठे हूँ और कोई आपके उपर ये आरोप लगा दे कि जो हेरे की अंगुठी इस भीड में खो गई है वो आपके जिब में है आपने उसे चुरा ली और आपकी पत्नी आपके साथ है और आपकी पत्नी बार-बार इस सत्य को जानती है कि आपने चुराया नहीं लेकिन सारी भीड आप पे आरोप लगा रही ऐसे में आपकी पत्नी क्या चाहे कि उसके प्राड़ों में यही ललक होगी कि मेरा पती जेब की तलासी करा ले और जेब की तलासी करा के सिद्ध कर दे कि वो चौर नहीं है या आपकी पत्नी जो जानती है कि आपकी जेब में अंगुठी नहीं है हेरे की अंगुठी नहीं है जिसका इजाम आप पे लगाया जारा क्या हो चाहेगी कि आप परिख्षा ना दें आप अपनी जेब न दिखाएं क्या चाहेगी हर कोशिश करेगी कि किसी तरीके से आप अपनी जेब दिखा दें और उसकी यहाँ कोशिश कि आप अपनी जेब दिखा रहे हैं इसलिए नहीं है कि आप पे संदे है उसको इसलिए है कि आप पे पूरा यगीन है पूरा भरोसा है कि आपकी जिब में चोरी की हुए हीरे की अंगूठी नहीं है ताकि सारी दुनिया देख सके कि उसका पती प unreत है संभोताराम के प्रणों में यही भाव रहा होगा और संभोता है सीता के प्राडों में भी यही भाव रहा होगा कि जो सत्त है उसे उजागर क्यों न होने दिया जाए ताकि जन्मानस में अच्छा संदेश जाए और अगनी परिक्षा से वही सच्छा संदेश जन्मानस में कया यहां पर कुछ लोग कहते हैं कि राम ने संदेश के कारण सीता को अगनी परिक्षा के लिए बिवस किया संदेश की कारण नहीं संदेश सुन्नता के कारण टोटल टर्स्ट के कारण गहन प्रेम की गहराई की अगाध सत्यता के करण राम के और सीता के दोनों के प्रणों में ये बात हुई कि अगनी परिक्षा हो जाने देना चाहिए और इसलिए माता सीता ने अगनी परिक्षा का भी विरोध नहीं किया इसलिए यह बहुत ही अर्थ पूर्ण घटना है और जिसके भीतर बहुत ही सकारात्मक संदेश है कुछ लोग कहते हैं कि सीता की तो अगनी परिक्षा राम ने ले ली सीता को भी राम की अगनी परिक्षा लेनी चाहिए थी और लोग इसे नारी शक्ति के अफ्मान की रूप में देखते हैं लेकिन गहन्टा से देखें तो ये नारी शक्ति का अफ्मान या पुर्ष सक्ति की स्रेश्टता की बात नहीं है यह केवल गहन प्रेम की विज़े का प्रतिक है और गहन प्रेम को इस्थाबित करने की घटना है गुरुदेव इस प्रष्ट को इस कहानी को देखने का एक लेंस ये भी है कि आधोनिक जगत में यदि कोई विवाद उठता है तो उसके solution के लिए हमने अदालत का system बना रखा है हम इसके पीछे लेकर जाएं तरेता युग में तो उस समय एक आरोपी है जो की धोबी आपने बोला और आरोपित हैं श्रीराम और सीता और यहाँ पर आरोपी आरोपित के बीच में यदि विवाद उठा है तो एक neutral party को फैसला करना पड़ेगा लेकिन उस समय पे आरोपित भी श्रीराम है और judge क्योंकि एक राजा का धर्म है judgment देना तो judge भी श्रीराम ही है तो वो इतनी difficult position में है कि वो ही उसको analyze करते हैं situation को इतना प्रेम रहकर भी अपनी बतनी के लिए इतना प्रेम होकर भी इतना cut-in फैसला उने करना पड़ता है तो इसे एक positive lens से देखना चाहिए ना कि negative lens से कि उन्होंने ऐसा फैसला कैसे दे दिया जबकि जो इतनी difficult position में है उसके लिए इतना difficult फैसला देना बहुत मुश्किल है वास्तों में इसमें difficulty क्या है और ना यह कोई difficult फैसला था राम पूरी तरह आश्वस्त थे है रोए रोए से पूरे प्राणों से किसी था पूरण पवित्र है और यह आशर था एक छोटे से अग्न परिक्षा के करत के माध्यम से सारी दुनिया में सत्याफित कर दिया जाए चुकि सीता की ववित्रता के पूरी तरह आश्वस्त थे खत्रे की बात तो तब होती या इतने बड़ी समस्या की बात तो तब होती जब भगवारन राम को थोड़ा भी संदे होता कि अगर सीता अग्न परिक्षा में पास न हुई तो कितना बड़ा नुक्सान होगा कितनी बुरी घटना होगी इसलिए इसमें किसी भी प्रकार कर रिस्क उनके भीतर था ही नहीं एक दूसरे ये कोई पेटीशन का मामला नहीं था कि कोई आरोपी अगर कोई वाद होता है तो वाद में एक व्यक्ति सफर करता है और दूसरा उस सफर करने का कारण होता है धूभी ना तो कुछ सफर किया था और सीता ने कोई छोड धूभी को पक्ष़ाई नहीं थी तो कोई आदालत जैसे इस्टिश नहीं थी कि धूभी आदालत में जा सकता था और मुकद्मा कर सकता था और नड़ल ने सकता था लेकिन राजा होने के नाते और राजा के प्रती प्रजा के चित्त में ऐसी धारणा नहो कि राजा धर्म, न्याय और सामाजिक दवस्था के विपरित आचरण को प्रोच्छाहित कर रहा है इसलिए धर्म के हित्मे, न्याय के हित्मे, सदाचार को इस्थापित करने के हित्मे, उस सत्य को उजागर करने के लिए जो वास्तों में उन्हें अपने प्रानों के अनुभों से पता था कि सत्य है, उन्होंने आग्नी परिप्छा के कृत्य को उन्हें दिया इसको रोक देते तो निश्चित रूप से राम पर भी प्रशन चिन उठ सकते थे सीता पर भी प्रशन चिन उठ सकते थे और राम जो मर्यादा पुर्शोत्तम कहे गए है जो मर्यादा की पराकास्था के परतिने थी है एक राजा के रूप में उस मर्यादा का भी उलंगन हो जाता हनन हो जाता इसलिए अगनी परिख्षा अर्थपूर थी difficult decision मैंने क्यों कहा गुरू जी इसका कारण ये है कि difficult वो इस लेंज से था कि श्री राम जो की मर्यादा की परिखाष्टा पे हैं उनके उपर ये इल्जाम आ गया या अभी भी लगाया जाता है कि उन्होंने अपनी तबसे पवित्र लक्ष्मी स्वरू पत्नी के उपर शक किय या उनके उपर शक करके और उनको होने दिया ये अगनी परिक्षा से पास जो कि उन्हें करना चीए इस बात को तो मैने पहले ही इस पस्ट कर दिया कि अगर सक होता तब निश्चित रूप से वै अगनी परिक्षा का विरॉद करते हैं सक तो धाई नहीं नहीं वो पूरी तरह आजस्वस्त थे कि सीता पूर्ण पवित्र हैं इसने इस अगनी परिक्षा की घटना का उना देश हित में और प्रजा के हित में और राजा राम और उनकी पदनी सीता की मार्यादा को अक्षण बनाए रखने की दशा में एक महत्वपूर्ण कदम था गुरुदी मर्यादा की हमने बात की राम त्रेता में थे और अभी कल्यूग चल रहा है यहां पे हर पक पक पे ऐसे धोबी हैं जो आपसे अगनी परिक्षा की डिमांड करते हैं पक पक पे ऐसे रावण हैं जो आपसे चल करने की कोशिश करते हैं तो त्रेता में राम ने जो किया क्या कल्यूग में भी मर्यादा में रहकर कारे किया जा सकता है क्या कल्यूग में भी राम हो सकते हैं वास्तों में राम निश्चित रूप से मर्यादा के प्रतीक है कुछ मननताओं के प्रतीक है राम प्रतीक है कुछ जीवन के मूल्यों के और जीवन के मूल्य क्या है जीवन के मूले जो सबसे मात्पूण है आजमे के जीवन में सत्ते हो अहिंसा हो, प्रेम हो, करुणा हो, आस्ते हो यानि चोरी ना करने की परवट्ते हो ये जो मानो मुल्य हैं, ये सत्य जुग, त्रेता, द्वापर, कल जुग, सब में ही महत्यपूर्ण मुल्य हैं और रहेंगे, क्योंकि जब ये महत्यपूर्ण जीवन मुल्य मनुस्य के जीवन का अंग होते हैं, तो मनुस्य के जीवन में शान्दी की आनंदी की रसधार होती है, अन्य था मनुस्य तरह की उन बिशमताओं का सिकार हो जाता है, जिसकी करण जीवन नरक बन जाता है, इसलिए हर व्यक्ति का कल जुग में भी यही उद्द ऐसे होना चाहिए कि वह जीवन के मूल्यों को अपने जीवन का अंग बनाने की दिशा में सक्री हो पहली बात दूसरी बात जीवन के मूल्यों को अपने जीवन का अंग बनाने के लिए कुछ महत्तपून चीजें जरूरी हैं अगर आप अपनी इनर वेल बिंग पर आप अप तरिक स्वास्त पर ध्यान देंगे, आप स्वयंगे पर फोकस करेंगे, आप स्वयंगे की चेतना को विख्षित करने की दिशा में कोशिश करेंगे, तब ये मानों जीवन के महत्वपुनमूले, नेचरल बाइप्रोडक्ट के रूप में आपके जीवन में प्रकठ अगर आप ऐसा नहीं करेंगे और आप सिर्फ दूसरों को सिच्छित करने की कोशिश करेंगे कि सत्याहिंसा प्रेम करना इस दिशा में आद्मी को सक्री होना चाहिए इनका पालन करना चाहिए और इनकी सिख्षा देंगे, इनका उपदेश देंगे, इनका प्रवचन करेंगे सिख्षा देने से, पाठ पढ़ाने से, उपदेश करने से ये मनुस्य के जीवन के अनिवारे अंगन नहीं बन सकते किसी भी यूग का व्यक्ति रहा हो अगर उसने सोयंग की चेत्रा को विक्सित करने की दिशा में ध्यान और प्रेम जैसी साधनों का अभ्यास किया है तो ये सारे मूले ये सारी मर्यादाएं उसके जीवन में स्वता प्रकट होती चली जाएंगी सत्य जुग त्रेता द्वापर हर युग में तमाम सारे लोग रहे हैं जो इन मानूम मूल्यों से वन्चित और विहिन रहे हैं क्योंकि उन्होंने आंतरिक साधना पर आंतरिक विकास पर चेतना के विस्तार पर जोड नहीं दिया इसलिए सभी युगों में धर्म को साधना को और आत्मिक विकास को परसिक्षित करने के लिए बच्पन से ही सक्री किया गया कल युग में भी बच्पन से ही ध्यान और प्रेम की दिख्षा आदुन ज्यान और विज्यान की विस्तारी सिख्षा लोगं को उपलब धकराई जाए तो 21 सदी में भी राम और क्रिष्ण पैदा हो सकते हैं मेरा तो अभियान ही है कि अब राम और क्रिष्ण की रामायन और गीता की सिर्फ साबदिक सिख्षा या उवदेश नहीं देना है हमें राम और कृष्ण पैदा करने है तभी मनुस्यता बिक्सित हो सकती है तभी इस पृतिवी पर हंस्ता हुआ नया मनुस्यता हो सकता है गुरुदे इवन सत्यूग में भी सत्यूग के बारे में तो यही कहा जाता है कि उस समय सभी लोग अच्छे थे तो क्या सत्यूग में भी बुरे प्राणी रहे होंगे अगर सत्यूग में सब लोग अच्छे थे तो फिर नरसिंगावतार के रूप में भगवान बिश्णू को आगर के हिरनकस्यप और हिरनाक्ष का बधक्यों करना पड़ा और अगर त्रेता यूग में सब सही ही थे तो रावड और उनकी सारी सेना को इतना बड़ा युद्ध क्यों करना पड़ा तो ये तो सभी यूगों में मनुस्यता दोनों आयामों में बिभाजित रही है क्योंकि लाइफ इस पेजड और डामेट्रिक अपोजेट्स तो बिरोधी दुरों के मिलन से ही निर्मित होता है संसार स्रिस्टी इसमें दिन है रात भी है हिस्त्री है पुरुज भी है इन है यांग है राइट है रांग है ये दोनों बिपरित सक्तियों के मिलन से ही स्रिस्टी निर्मित होती है ये दोनों सदयों रहेंगे हाँ सत्य जुग में सात्य विक्षक्तियों का वर्चस डामिनेंस होगा कल जुग में नकारात्मक्षक्तियों का डामिनेंस होगा लेकिन हर युग में अवतारी शक्तियां आकर सकारात्मक्ता को बढ़ाने के लिए सक्क्री होती है और ध्यान और प्रेम जैसे सादनात्मक आंदोलनों को पैदा करती है और अब साइन्स टेटनोलोजी इतना धीक बिक्षित हो गई है कि अब सतजुग को पुना पैदा करने का समय आ गया है वक्त आ गया है अब बहुत सारी चीजे तेजी से पैदा की जा सकती है जिन चीजों को पैदा करने में जिन सकारात्मक्ताओं को लाने में पहले जनम जनम लग जाते थे अब साइन्स टेटनोलोजी और समझ की क्रांदी के माध्यम से उन्हें साल दो साल पांच साल में पूरा किया जा सकता है और पांच साल में इस पृत्वी का चेहरा भी बदला जा सकता है नई मनुस्तापैदा की जा सकती है अब वो विज्ञान मनुस्य के हाथ लग गया है अब हमें राम और कृष्ण पैदा करने होंगे और ये अवतार इस बात का संदेश देते हैं कि तुम्हारी संभावनाई है एक तुम्हारी रियलिटी है जो तुम जी रहे हो मनुस्ता वो रियलिटी है जो मनुस्त जी रहा है और राम, कृष्ण, क्राइस्ट, मुहम्मद यह हमारी संभावनों के परतीख है कि इन संभावनों को हम चू सकते हैं उन्हें प्रकट कर सकते हैं और हर व्यक्ति अपने जीवन में उन्हें साकार कर सकता है Positive, Negative Forces की गुरुजी अपने बात की यदि इसको थोड़ा सा और Extrapolate किया जाए और science में ले जाया जाया तो I guess microcosm में atom के structure में भी यह पाया जाता है कि एक तरफ proton है और एक तरफ electron है तो उनके combination से ही स्रिष्टी चल रही है, even atoms चल रहे हैं, उससे molecules बन रहे हैं उससे पूरी स्रिष्टी बन रही है तो वो ही represent होता है हमारी असली जिन्दगी में भी, कि एक तरफ राम है एक तरफ रावन है, एक तरफ positive है, एक तरफ negative है correct? जे, जे, जे exactly it is the same thing electron, proton and neutron तीनों का interplay है this whole creation और एक atom जो है वो बिभाजित होता है अनु का बिस्पोर्ट होता है तो तीन dimension होता है electron, proton and neutron और फिर इन तीनों से अनेक का जगत निर्मित होता है this whole creation इन तीनों का ही विभिन अनुपातों में अभिव्यक्त होना है अध्यात्म के विज्ञान में भी यही इस्थिति है एका माई जुगत भी आई तिन चेले परियाणू एक संसारी एक भंडारी एक लाए दीवानू यानि इस अस्थित्य की एक ही शक्ती है एक ही energy चाहे उसे ब्रह्म को हो चाहे उसे परमात्म को हो चाहे उसे उर्जा को हो विज्ञान उसे उर्जा कहता है कि उर्जा एटम के रूप में तीन में तूड़ती और अध्यात्म के भैग्यान को ने हजार हजार साल पहले कहा कि वो इस अस्तित्त की शक्ति अपने को तीन में प्रकट करती है वो ब्रम्ह या परमात्मा अपने को तीन में प्रकट करता है किसमें ब्रम्म, विश्णू, भेश, यानि एक एलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये तीनों क्या हैं, एक पैदा करता है, एक संभालता है, पालन पोशन करता है, और तीसरा डिस्ट्रॉय करता है, विनास करता है, तो इलक्टरन, प्रोटरन, न्यूटरन तीनों में सेम इलेमेंट्स Creator, Destroyer and Supporter and Maintenainer और फिर इन तीनों के विभिन अनुपातों में अनेक का जगत होता है तो सारी अध्यात्म की यात्रा अनेक के जगत से तीन में आने की है और फिर तीन के जगत से एक में आने की है जिसे अध्यात्म के विग्यानिकों ने अध्वईत का और इस प्रक्रिया का नाम है साक्षी साधना साक्षी साधना के माध्यम से अभी आप इस अनेक के जगत में उल्जे हुए है और जब आप साक्षी साधना का अभ्यास करते हैं तो अनेक के जगत से आप तीन में आते हैं और फिर अभ्यासवर कराता जाता है तो तीन के जगत से आप एक को उपलब्ध हो जाते हैं अद्वईत को और यह एक महत्वण प्रक्रिया है इसी के लिए मैं तीन दिन का साक्षी साधना सिवर रखता हूँ इस बार भी 15, 16, 17, नुमंबर 2024 को वरंदा बन में यह सिवर नरधारित किया गया है साक्षी साधना सिवर जिसमें अनेक से तीन के जगत में और तीन से एकत को उपलब्ध होने का विज्ञान आपको उपलब्ध कराऊंगा अभी समय कम है बिस्तार में नहीं जाए जा समय थैंक यू बहुत ही सुंदर गुरुजी होपफुली आप तीन दिन में ये तीन पार्ट जो सबसे इंपोर्टन पार्ट आपने बोले Creator, Destroyer और Maintainer को कवर कर सकें सारे सादकों के लिए जो भी लगी एनफ रहेगा इस वरक्शप को अटेंड करने के लिए यस, no doubt इसलिए आपने शायद साइंस डिवाइन मुव्मेंट की रशना की है साइंस को कैसे डिवाइन से कनेक्ट किया जा सकता है या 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 अलठय तुछे एंट यज कर दिव कि लगी टुट्टार एंट्डिशंग अठयूं की रहे खलेफ्टार लाइनट की लिए लगी काराशने विघाशन की लिए रहे बनेंसिश कैनलожasında अबे के लिए भूज की आवगो जो खंच लिए अग्यों में से अच्ब लिए भी जब अन्यन से अच्छाइबू हुआर जो एक प्रफिटली था धर लिए लिए घटेट गजिए तो सुन्वा इसेग अच्छिट अगुटि जए की का थर लिए इसे अच्छोग भी इंगव to religious scriptures or to words or to verbal juggleries. It should become a part of life and living of every individual and every individual can live and experience spirituality with every incoming and outgoing breath. Let spirituality be lived, not preached or practiced. Up till now it has been only preached and tried to be practiced for one hour or two hours. Whereas my aim is to make spirituality livable 24 into 7, making it a part of life and living as breath is part of our life and living and that is why this science divine movement is there. I really hope Guruji this science divine movement you have started grows manifold and everyone comes to know of it. This is my heart. Shakti ki Guruji ham ne baat ki. Maha shaktivan, maha bali, hanuman, param ramb. Ouri hanuman ki ramb bhakti ki parakash tha Ouri ramayan mein batai gahi hai. Bhalayi wu naakpash ko kaatnay se leke sanjeevni lane tak ho. Lai sajivan, lakhan ji aye, shri ragubir harshi urla aye. Itni ramb bhakti hoonne ke baad bhi unhye rambayan ke ant me eek shraap mil jata hai. Hanuman ji ko rambayan ke ant me shraap kyun diya gaya hai? Iski kya story hai? Param aradhyay hanuman ji nissandeh ramb ji ke anan nebhakti thay. Aapka prashna hai, phir bhi unko rambayan ke ant me shraap kyun mila? Pahali baat, bhagwaran ramb nene unhye koji shraap nahi diya. Shraap mila kis se? Usse, hanuman ji ki shraddha, hanuman ji ki bhakti, hanuman ji ke samarpan se bhagwan ramb nene ramban ka badh kiya. और ramban ki patnye ka chubd hoonan, dukhi hoonan, pirit hoonan, swaabhavik tha. और वो bhi aasi nari, jiske bhi tere poolna satiitto ki shakti thi. और jiske sraddha bhakti or samarpan se उuske pati ka badh hua, उus hanuman ke pati akroosh hona, और उusse bhi zyadha, jisne euske pati ka badh kiya, bhagwan ramb ke pati akroosh hona swaabhavik tha. और, kahani kehti hai, कि mandodri to bhagwan ramb ko hi shraap dhe na chahati thi. लेकिन sraddha bhakti samarpan ke karan hanuman ji biech mein aagayi. वो shraapr ramb ji ko na milay, उunhye mil jaya, ऐसी ananya sraddha, ऐसी ananya bhakti, ऐसा ananya samarpan, और फिर mandodri nye hanuman ji ko shraap dhiya, कि जैसे मैं अपने पती ramban se हमेशा हमेशा के लिए bichड गई, वैसे तुम्हें shraap dheti हूँ, कि तुम भी राम से हमेशा हमेशा के लिए bichड जाओगे, जो कि तुम्हारे परंप्रिय है, लेकिन आपको संदे इसलिए नहीं होना चाहिए, कि भगवान राम, hanuman की sraddha से, वक्ती से, समर्पण से, इतना प्रसंद रहते थे, इतना प्रभावित थे, इतना अंतरश्ड़े से आहलादित रहते थे, कि उन्होंने इस shraap को भी बहुत बड़े बरदान में रूपांधरित कर दिया, उन्होंने हनुमान जी को अंत में बरदान दिया, कि तुम सदैव अमर होगे, और कल जुग में भी राम भक्तों की रक्षा करोगे, और कल जुग में सारी मनुस्यता तुमारी पूजा करेगी, तो वास्तों में अनन्य श्रद्धा का, अनन्य भक्ती का, अतियंत सुब परड़ाम हनुमान जी को मिला, जो कि शायद किसी अन्य को संभो नहीं हो सकता था। Undoubtedly Guru जी, हनुमान की भक्ती पर रहाए है, कोई भी अधरन आधुनिक जगत में या फिर और किसी कता में भी नहीं मिलता, जो भक्ती उन्होंने प्रदर्शित की, इसी के लिए I think आज आधुनिक भारत में उनकी इतनी पूजा होती है, और उन्हें इतना सा रहा जाती है। और इस सम्मद्ध में दूसरी बात मैं ये भी कहना चाहूंगा देरजी, कि वास्तों में अगर आपके भीतर हनुमान जी की तरह वैसा ही समर्पण का भाव, भक्ती का भाव आजाय जैसा राम के प्रति उनके प्राणों में आ गया था, तो सर्व स्विकार की जो घटना घटती है, भक्ती की अवस्था में हो जाने पर, समर्पण की अवस्था में हो जाने पर, उस सर्व स्विकार की अवस्था में किसी स्राप का, किसी विपरीत परिस्थिती का कोई यर्थ रहन नहीं जाता है, क्योंकि हर स्राप जो भी हनुमान जी को दिया जा सकता था, वो यही समझते हैं कि मेरे परम्प्रिय, मेरे प्रभु भगवार्न राम के रहते हुए जो कुछ भी उनके जीवन में उन्हें मिल रहा है वो उनका प्रशाद है वो उनको पीड़ा देने के बज़ा है वो उनको सहर्स सुईकार ये हो जाता और उन्होंने सहर्स इस श्राप को भी सुईकार किया और सहर्स सुईकार जब आप कर लेते हैं किसी चीज़ को तो उस श्राप की पीड़ा सोता समाप्त हो जाती पीड़ा तो तब तक है जब तक क आपका विरोध है रेजिस्टेंस है और जब आप स्विकार कर लेते हैं उन्होंने इतने आनंद भाव से श्राप को स्विकार किया कि श्राप की शक्ति स्वता नस्ट हो गई और दूसरा परड़ाम यह हुआ कि भगवान राम ने उनकी भक्ती से अभिभूत होकर उन्हें जो आश्रवाद दिया उसका परड़ाम है कि आज भी भारत बरस में इस पृत्वी पर हनुमान की जितनी पूजा होती है उतनी राम की भी नहीं होती और हनुमान को पूजना ही लोग राम को पूज लेने का माध्यमान दे अद्भूत ये कथा है और अद्भूत ये डिसकुशन रहा है I think we are about to reach the end हनुमान जी को श्राप मिल चुका है और राम जी का आयोध्या में लोटने का समय हो चुका तो दिवाली भारत वर्ष में पूज जी मनाई जाती है राम जी के रावन की विजय पर और राम के आयोध्या लोटने पर किन्तु आधूनिक भारत में जब हम लोग घर में पूजा करते हैं तो पूजा के समय सिरफ श्री लक्ष्मी और श्री गणेश की पूजा क्यों होती है राम की पूजा दिवाली पर क्यों नहीं की ये प्रशन आपका वास्तो में बहुत महत्वपूर्ण है और मैं ये सोचने को विबस हो रहा हूँ कि आखिर ऐसा क्यों लेकिन अगर आप गौर से देखे तो भारत बरस में दीपावली महोच्चो मनाने की उत्पत्ती बहुत पुराणी है अतियंत प्राचीन दीवाले का उत्भव तो सत्यजुग में ही समुद्र मन्थन के पस्चात शुरू हो गया था जब समुद्र मन्थन में कार्तिक मास की अमावस्या के अशर पर मा लक्षमी समुद्र मंधन के रत्नों के रूप में प्रकट हुई थी उस समय से ही लक्षमी की पूजा शुरू हो गई और उनकी पूजा के अन्यवारे अंग के रूप में बड़े पैमाने पर दिये जलाकर उनकी पूजा करना उनका स्वागत करने की परक्रिया शुरू हो गई और ऐसी मानता है कि मा लक्षमी नहीं संतान थी उनके पास कोई संतान नहीं थी तो उन्होंने मा पारवती से विचार विमर्ष करके आग्रह करके उनके पुत्र गड़ेश को ही गोद ले लिया और जब गड़ेश जी को गोद ले लिया तो उन्होंने अपनी सारी धन, संपदा, बैभो गड़ेश को अर्पित कर दिया और यही कारण है कि सरत पूडिमा से ले करके आमावस्या के रात तक कसम में ऐसी माननता है कि मा लक्ष्मी का सभी घरों में आगवन होता है और फिर लक्ष्मी के साथ साथ चुकि गड़ेश को भी उन्होंने गोद ले लिया और उन पर अपनी सारी संपदा नोचावर कर दी, एपित कर दी तो लक्ष्मी जी के साथ साथ गड़ेश जी की भी पूजा होती है लक्ष्मी जी धन की बैभव की संपदा की देने वाली देवी है और गड़ेश जी की पूजा इसलिए अतियंत महत्तपून हो जाती है कि गड़ेश जी बुद्धी और विवेक के दे होता है तो धन बैभव के रूप में लक्षमी की विराट कृपा मिले और उस धन संपदा को सही ढंग से बुद्धी और विवेग से उपयोग करने की शक्ति मिले इसलिए लक्षमी और गडेश की साथ साथ पूजा की जाती है। परमपरा चली रही थी इसलिए अब तक इसे लक्षमी पूजन का नाम दिया गया था। लेकिन जब त्रेता युग में रामण का बद करके बनवास से भगवान राम वापस आयोध्या लोटते हैं तो आयोध्या वास्यों ने उसी अमावस्या की के आउसर पर जो की लक्षमी पूजन का आउसर होता है। उसे दिन राम का आगमन हुआ तो पूरी आयोध्या में लोगों ने दीप जला कर और लक्षमी गडेश की पूजा करके भगवान राम के आगमन का स्वागत किया। और तभी लक्षमी पूजा की प्रक्रिया दीपावली में रुपांत्रित हो इसलिए आप पाएंगे कि पूरे भारत वर्ष में दीपावली को लक्षमी पूजा के नाम से भी जाना जाता है और लक्षमी पूजा को दीपावली के नाम से भी जाना जाता है। यही मुख्य कारण है दीपावली के आउसर पर लक्षमी और गडेश की पूजा होती है औ और बड़े बैमाने पर दीप जलाकर भगवान राम के आगमन का स्वागत किया जाता है। अज्ञान पर ज्ञान की विजय का परतीक बन गई। आप हैरान होंगे जानकर कि हिंदूओं के अलावा जैन भी इस दीपावली को बड़े धुमधाम से मनाते हैं। इसके पीछे एक बहुत महत्तुपूर्ण कारण है। हम वो द्दत तो कहते हैं, इनलाइटनमेंट कहते हैं, वो पलब्द हुआ। इस पृत्वी पर आध्यात्मिक दिर्ष्ट से भी वैज्यानिक दिर्ष्ट से भी आमावस्या की रात वह समय है, वह चण है जब मनुस्य की चेतना निम्नतम तल पर होती है। डारकेस्ट नाइट आप दी यूनिवर्स होती है। मनुस्य की चेतना अतियंद छीनड आवस्था में होती है। और बुद्धत्य की घटना, कैवल्ल की घटना, इनलाइटनमेंट की घटना, चेतना की उच्चतम सिखर पर पहुंशने की घटना है। चेतना की बुद्धत्य की अवस्ता की घटना, इसलिए, सारे जैन संपरदाय में, अमवस्या की रात को दीपावली की रात की महोच्था के रूप में मनाया जाता है। अज्ञान पर ज्ञान की विजय के महोत्सों के रूप में मनाया जाता है पहले व्यक्ति हैं बर्दमान महावीर सेज सारे लोगों को अधिकान सता बुद्धत पूर्डिमा की रात को उपलब्ध हुआ है पूर्डिमा की दिन मनुस्य की चेतना सिखर पर होती है और ऐसे में बुद्धत को अपलब्ध करना सहाज होता है बगवान बुद्ध तो पूर्डिमा को ही पैदा हुए पूर्डिमा को ही बुद्धत प्राप्थ हुआ और पूर्डिमा को ही उन्होंने अंतिम साथ से पिली लेकिन अमावस्षा की रात इस गटना का होना अत्यन्त महत्पूर्ण है आप हैरान होंगे जानकर इसलिए भगवान वर्धमान को भगवान महावीर की संग्यावी दी गई महावीर का अर्थ है इतने शक्तिशाली कि जब अस्तित में चेतना अपने निम्नतम तल पर होती है उस समय भी वो चेतना के उच्चतम तल को उपलब्द हो सके यानि अपने मूल श्रोत को उपलब्द हो गए ये तो ऐसे ही हुआ जैसे गंगा की धारा में विपरीत तैरते हुए उल्टी धारा में तैरते हुए गंगा के मूल श्रोत तक पहुँच जाया जाया ऐसे ही इस विपरीद परिस्थिती में भी अपने मूल शुरूप को परम आनंद की कैवल ल्यावस्था को उपलब्द किया इसलिए जैनों में दीपावली बड़े दूमदाम से मनाई जाती है इसी परकार सिखों में भी इस दिवस को दीपावली को दूमदाम से मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन गुरू हर गोविंद को जहांगीर के काल में जेल से छोड़ा गया था वे इसे बंदी छोड़ दिवस के रूप में मनाते हैं इसलिए अपने गुरू के कारावास से मुक्त होने के दिन को वो दूमदाम से दिये जला कर स्वागत करते हैं और इस रोशनी के मौत्सों को मनाते हैं इसी प्रकार दक्षण में नरकाशुर बध भगवान कृष्ण के द्वारा संपन्न हुआ उसके खुशी में पुना असत्य की सत्य परविजय सुब की असुब परविजय के रूप में दक्षण के लोग भी दीपावली को मनाते हैं बहुत ही सुन्दर गुरुदेव एक छोटा सा प्रश्ण इस पर मेरा ये है कि आपने महावीर के इतनी सुन्दर कता सुनाई वे मुझे आस तक पता भी नहीं था कि उन्हें महावीर क्यों कहा जाता है तो आज मेरा वोड आउट क्लियर हो गया लेकिन क्या इसका ये भी अर्थ निकलता है कि दीवाली का वह दिन जिस दिन हम लोग दीप जला के खुशिया मना रहे हैं क्या वो दिन का भी कुछ सिगनिफिकंस है मेडिटेशन से रिलेटेड और साधना से रिलेटेड क्या उसे एक्स्प्लोर करना चाहिए अगर हम भीतर से सुध्शन नहीं है भीतर से हम प्रकासित नहीं है भीतर अंधेरा है बाहर उजाला है तो ये उजाला आंसिक है ये पूरा उजाला नहीं है ये सिर्फ उजाले का दिखावा है जो चीज भीतर होती है वही बाहर होती है तब हमें उस चीज का पूरुनता से अन्वो और पूरुनता से उसका आनन्द उपलब दोता है रोशनी का असली आनन्द तभी मल सकता है जब हमारे भीतर भी रोशनी हो जब हमारे भीतर भी सफाई हो जब हमारे भीतर का भी अन्धेरा मिटे तो बाहर तो हम आनन्दित हो रहे हैं कि भगवार राम धर वापस लोट रहे हैं और बेंड बाजे बजा रहे हैं लेकिन भीतर स दुखी हैं, चिंता, तनाव, उदासी से बरें, तो ये बाहर नगाड़े बोजाना और खुशी जाहिर करना एक एक्टिंग या दिखावा या अभिनेसा लगेगा, या सरनू, तो अगर सच्चे अर्थों में राम का स्वागत करना है, दिये जलाने है, आनन्द की अभियति क करनी है, तो अपने भीतर भी आनन्द पैदा करना जरूरी है, तभी सच्चे अर्थों में आनन्द पूर्ण स्वागत हो सकेगा, अन्नथा नहीं हो सकेगा, इसलिए मैं कहता हूँ, दिवारी तब तक अपूर्ण है, जब तक आप हर रोज भीतर के आनन्द को अन्भोन न क कर सकेगा, जब तक हर रोज आपके जीवन में बाहर और भीतर से आनन्द न भरा हो, तो बाहर और भीतर से आनन्द कैसे भरे इस दिशा में हमें जागरूक होने की जरूरत है, अन्नथा हम हजारों साल से बाहर बाहर दिये जलाते हैं, बाहर बाहर बैंड बाजे बजाते है लेकिन हमारा बेंड बजा रहता है हमारा खुद का बजा बजा रहता है तो पहले अपने भीतर आनंद को पैदा करने की कला सीखे और जब भीतर आनंद पैदा करने की कला आपको आ जाएगी तब साल में एक दिन दिवाली मनाने की प्रतिक्षा नहीं करने पड़ेगी आपकी हर रात दिवाली की रात हो जाएगी और भीतर का आनंद कैसे पैदा हो भीतर की सफाई कैसे हो भीतर का अंधेरा कैसे दूर हो इस भीतर के अंधेरे को दूर करने का एक ही उपाय है वही जो भगवान बुद्ध ने दुनिया को दिया वही जो उपनिशत के रिशियों ने दिया वही जो भगवान महावेर ने दुनिया को दिया और उपाय सिर्फ इतना है कि आपको जो चेतना उपलब्ध है स्वोई हुई उस 95 परतिशत भीतर स्वोई हुई अचेतन अवर्ष्ता को चेतन करने की जरुरत है, यही दिवाली का असली अर्थ है और उसे चेतन करने के लिए आपको आंख बंद करना पड़ेगा, थोड़ी देर के लिए अपनी उर्जा को बाहर बहने से रोकना जब उर्जा का बाहर बहना रुख जाता है बंद हो जाता है तो उर्जा भीतर बहने लगती है उर्जा ही प्रकासित करती है भीतर के अंधेरे को वो उर्जा जब भीतर के अंधेरे को प्रकासित करेगी तब धीरे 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 वही उर्जा जो 95 परतिशत सोई हुई है वो जागेगी उर्जा जितना जागेगी उतना भीतर का आनंद पैदा होगा उतना भीतर अज्ञान की जगा ज्ञान पैदा होगा उतना ही भीतर आपके भीतर सचे अर्थों में जागरण पैदा होगा उतना ही आप तेजी से सुन्यंग से डिवाइन से अस्तित्त से परमात् जित होते चले जाएंगे और ये घटना घटजा है तो सच्चे अर्थों में दिवाली एक आध्यात्मिक महुच्सों बन सकती है आपके जीवन में शांति और आनंद की बरसा कर सकती है थैंक यू बहुती सुन्दर गुरुदेव आपने सफाई की बात की भारत में एक प्रता है कि दिवाली से एक महीना पहले ही हम लोग अपने घर की सफाई चालू कर देता है तारी महिलाएं इसमें जुट जाती है कि एक महीने में हमें पूरा घर साफ कर तो दिवाली के परवपर ही हम ल अभी कहा कि हम लोगों ने भारत के अध्याद्म के वेज्ञानिकों ने जीवन के हर महत्तुपूर्ण अवस्वरों को आनन्द महोच्छों के रूप में रूपांदरित करने की कला पैदा की। हमने जिन्दगी कि हर महत्तुपूर्ण गटना को उच्छों का रूप देने की चेस्टा की। यहां तक कि गौर से जब मैंने अध्यान किया तो पाया कि भारत में एक समय तीन सो पैसेट उच्छों मनाये जाते थे। यानि किसी ना किसी बहाने हम हर दिन को उच्छों में रूप अंदरित करते थे। उच्छों में होने का रथ हैं बाहर से गीत गाएं नाचे आनन्द की अभ्यक्ति करें। और भीतर सांति से आनन्द से मौज से ठिरक्ते रहे। भीतर भी हो आनन्द बाहर भी हो आनन्द इस अवस्था को हमें उपलब्द करना है। मौल उद्देश से भारत बरस में सभी पर्व त्योहार महोत्सो मनाने की बीचे यही रहा है कि हम कैसे जीवन को 24 घंटे आनन्दित कर सकें। इसलिए आनन्दित जीवन जीना ही सबसे बड़ी साधना के रूप में भारत बरस के अध्यात्म के वज्यानिकों ने स्विकार किया। अगर आपको आनन्दित रहने के कला आगा है तो आपको ध्यान करने की ज़रूरत नहीं आप तो ध्यान आत्मक हो जाएंगे। ध्यान की आउसक्ता उस व्यक्त के लिए है जो आनन्दित नहीं है। ध्यान तो आउशद ही है। आउशद किसके लिए जरूरी है जो बीमार हो। बीमार कौन है जो भीतर से आनन्दित नहीं है जो बाहर से आनन्दित नहीं है जो भीतर से आनन्दित नहीं है वो बाहर से आनन्दित होई नहीं सकता है सिर्फ आनन्दित होने का दिखावा कर सकता है। इसलिए भीतर आप आनंदित हो सकें, इसके लिए जरूरी है उस कला को सीखें, जिससे की भीतर का आनंद पैदा होता है, और जिसने भी जाना, जिसने भी पाया, वो सब ने चीक-चीक कर कहा, कि तुम्हारे आनन्द का मूल श्रोत तुम्हारे भीतर है और तुम हमेशा खोजते हो उसे बाहर के जगत में तुम खोजते हो कि धन मिल जाएगा तो आनन्दित हो जाएगे बड़ा पद मिल जाएगा तो आनन्दित हो जाएगे बड़ी प्रतिस्ठा मिल जाएगी तो आनंदित हो जाएगे बड़ा मकान मिल जाएगा तो आनंदित हो जाएगे बड़ी दुकान मिल जाएगी तो आनंदित हो जाएगे लेकिन ये सब मिल जाती हैं उसके बावजूद भी लोग मरे मराये जीते हैं जाने कितने करोड़ पती अरब पती मुझसे मिलते हैं जीन के चेहरों को देखकर ऐसे लगता है जैसे सौ जूते पड़े वो यानि कुछ भी मिल जाए भी बाहर के जगत में बड़ा से बड़ा धन, बड़ी से बड़ी संबदा बड़ा से बड़ा पद तो भी जरूरी नहीं है कि आप आनन्दित हो जाएं तोड़ा सुविधा मिल सकती है तोड़ा भौतिक तल पर आप सुखी हो सकते हैं लेकिन आनन्दित होना बाहर की किसी संबदा के मिलने से संबभव नहीं है अगर बाहर की किसी संफ़धा के मिलने से संबव होता तो भगवान बुद्ध, भगवान महाबीर तो समराठ पुत्र थे सब कुछ उन्हें उब लग थे उन्हें बाहर आनन्द की तलास में जाने की क्या जरूर थी लेकिन बाहर जब आनन्द की तलास में गए तो इसी सत्य का बोध में हुआ कि आनन्द तो भीतर ही था हम कभी भीतर नहीं जा सके इसलिए जो आप दीपावली के महचो पर या होली के महचो पर जो एक महीमेन त्यारी करते हैं सफाई करते हैं दीए जलने की चेस्टा करते हैं बार-बार चिर्फ इसलिये करते हैं कि आपको इतना ही अर्थ है दिवाली मिनाने का अर्थ की बाहर साफ सुत्रा हो जाए और बाहर बैंड बाजे बुझे दिये जलें गीत संगीत हो लेकिन यह तो केवल एक परसंट है असली दिवाली तो तब है जब भीतर भी बैंड वाजे बज रहे हो भीतर से आनन्द प्रस्पुटित हो रहा हो जब भीतर भी संगीत बज रहा हो और वो तब ही संबव है जब आप भीतर से अपना संबंद चोड़ सकें आप 24 घंटे बाहर बाहर ही दोड़ते रहते हैं सारी चेतना बेविन निंद्रियों के माद्दम से 24 घंटे बाहर बाहर बैती रहती है तो भीतर से आपका संबंद इस्थापित नहीं हो पाता है तो दिवाली के औसर पर ही नहीं होली के औसर पर ही नहीं या अन्यम होचों पर ही नहीं हर रोज अगर आप सोयं के भीतर से संबंदित होने की चेस्था करेंगे तो भीतर की सफाई होगी भीतर का अधेरा दूर होगा और भीतर का संगीत पैदा होना शुरू होगा तभी आनंद की रस्दार भीतर से निकलेगी जो बाहर की पूरे जीवन को लपेट लेगी और आपका हर दिन होली और हर रात धीपावली में रुपांतरित हो जाएगी अध्भुत ये डिसकेशन रहा है और अध्भुत डिसकेशन में रामायन के अलग लग पात्रों का जो आपने विश्देशन बताया है रामलीला के जो नए अर्थ निकलके आए हैं उसी से मुझे तो आनंद की प्राप्ती हो गई है किन्तु मैं ये चेष्टा जरूर करूं तो ऐसे मुझे प्राप्ती है जो आपकी की आत्रा जो आपकी बची है इसको आगे बढ़ाने के लिए मैं ये रेकमेंड करूंगा कि आप कोई न कोई जरूर अटेंड करें तो उसके अंदर आपकी जो आप्रतिम प्रगती होगी उसका विश्वास आपको खुट को नहीं होगा क्योंकि एक संबध सद्गुरू के सानिद्य में की हुई साधना अवश्य पूरी होती है यह हमारे पुराणों में हर जगे पे लिखा हुआ है औ तो एक तद्गुरू को ढूंडने की जो चेष्ठा आप लोग कर रहे है उसमें यह एपिसोड आपका काम आया होगा इसी की आशा करता हूँ और आप सबको कुछ न कुछ इस एपिसोड से सीखने को जरूर मिला हो तो जिन भी मित्रों को इस एपिसोड में से कुछ सीखने की अन्य सोशल कॉजस पे जुगी जोपड़ी बच्चों की शिक्षा से लेके खादे वित्रन तक काम करती है उसके लिए डोनेट करने के लिए आप स्क्रीन पे दिये गए क्यूर को स्कैन कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में दिये हूए लिंक को क्लिक कर सकते हैं या